Hello everyone, welcome to Exam Manthan YouTube channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और तैयारी भी अच्छे से कर रहे होंगे। देखिए, आज की जो हमारी वीडियो है वो है 2020 की प्रमुख अपॉइंटमेंट यानी प्रमुख नियुक्तियों की है। और ये टॉपिक वाइज वीडियो एक और है, टॉपिक वाइज करंट अफेयर की वीडियो है। और इससे पहले जो मैंने वीडियोस डाली हैं टॉपिक वाइज करंट अफेयर की, अगर वो आपने नहीं देखी हैं तो आप उन्हें जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। और मैंने उन्हें कार्ट में भी ऐड कर दिया है, आई बटन में जाकर ऊपर आप देख सकते हैं और एंड स्क्रीन पर भी लगा दिया है। तो आज की जो हमारी टॉपिक है आज का, इसमें हमने 50 क्वेश्चंस कवर किए हैं और वो भी ऑब्जेक्टिव फॉर्म में होंगे। और उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपके ज़्यादातर क्वेश्चंस 2020 के कवर हो जाएंगे। और जिस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने की बात होगी मैं उसे एक्सप्लेन भी करूँगा, जिससे आपके और कुछ क्वेश्चन भी कवर हो जाएं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आप इसे पूरा देखते हैं तो आप इस वीडियो को अगर अच्छा लगे तो लाइक करें और शेयर भी करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन क्या है, किसे हाल ही में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है, यानी कि C A G, Comptroller and Auditor General of India. तो इसके चार ऑप्शन हैं, आपको देख रहे होंगे, गिरीश चंद्र मुर्मू, रामदीन अग्रवाल, प्रमोद सिन्हा एंड अरुंधति राय। तो इसका जो सही आंसर होगा वो है गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू जो थे वो इससे पहले जम्मू और कश्मीर के उपराज्यपाल थे और उन्हें अब भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। और देखिए, एक तो होता है सी ए जी जो कैग आप देख पा रहे हैं, और एक सी जी ए। कैग जो होता है ये भारत सरकार के सभी खातों की जांच करता है, और सी जी ए जो होता है और ये भारत के भारत सरकार जो केंद्र सरकार होती है उसका एक सलाहकार होता है। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, सी ए जी जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, यानी कि संवैधानिक निकाय है, और सी जी ए एक गैर संवैधानिक निकाय है, यानी कि सी ए जी की जो चर्चा है वो संविधान में है और सी जी ए की चर्चा संविधान में नहीं है। और सी जी ए वित्त मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है और सी ए जी एक स्वायत्त निकाय है, यानी इंडिपेंडेंट बॉडी है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये डाउट क्लियर हुआ होगा और इसके जो ऑप्शन है सही होगा गिरीश चंद्र मुर्मू। और बात करें सी जी ए की जो मुख्य जो नियुक्त किए गए हैं मुख्य जो हैं चीफ, और वो हैं सोमा राय बर्मन। आपको ये भी याद रखना है, सोमा राय बर्मन, ठीक। तो आपका ये आंसर सही हो जाएगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू क्या है, नाबार्ड के अध्यक्ष कौन है? तो इनके चार ऑप्शन हैं, गोविंद राजुलू चिंतला, हरजीत सिंह अरोड़ा, शोभना देशमुख एंड कीर्ति आजाद। तो सबसे पहले जो इसका सही आंसर होगा वो होगा गोविंद राजुलू चिंतला, जो है वो नाबार्ड के अध्यक्ष हैं। अगर हम बात करें कि नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या है, तो इसकी फुल फॉर्म है National Bank for Agriculture and Rural Development, National Bank for Agriculture Agriculture and Rural Development. और इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 12 जुलाई 1982 को, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में।
तो ये भी आपको याद रखने हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा गोविंद राजलू चिंतला। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है? निम्नलिखित में से किसे देश का पहला चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ नियुक्त किया गया है, यानी कि CDS, chief of defence staff. चार ऑप्शन आपके पास, रामवीर सिंह, राकेश कुमार सिंह भदौरिया, विपिन रावत और पृथ्वीराज। तो इसमें जो सही आंसर होगा आपका, पहला जो सीडीएस है वो नियुक्त किया गया है विपिन रावत, जनरल बिपिन रावत, जो पहले थल सेना प्रमुख थे उन्हें ही सीडीएस बनाया गया है। देखिए अब सीडीएस होता क्या है? सीडीएस जो है तीनों सेनाओं का, नेवी, आर्मी और एयरफोर्स, एयरफोर्स का तीनों का प्रमुख होता है। ठीक है, तो इसे ही सीडीएस बोलते हैं। तो इनके जो पहले नियुक्ति की गई है वो हैं बिपिन रावत, पहले सीडीएस हैं ये, और इन्हें दिसंबर 2019 में नियुक्त नहीं, नवंबर 2019 में नियुक्त किया गया था। तो सीडीएस का क्वेश्चन आपसे पूछे तो वो होंगे आपके जनरल बिपिन रावत। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? मार्च 2020 में किसे भारत का मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया था? देखिए मुख्य सूचना आयुक्त की बात करें तो मार्च में जो नियुक्त किया गया था वो क्वेश्चन पूछे अगर आपसे तो वो थे विमल जुल्का। लेकिन अगर अब करंट की बात करें तो करंट में जो फिलहाल चीफ मुख्य सूचना आयुक्त जो हैं, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, वो हैं यशवर्धन कुमार सिन्हा। इन्हें अभी नवंबर में ही नियुक्त किया गया था, सात नवंबर को। और आपको पता होना चाहिए कि RTE, right to information, RTI, right to information 2005 में एक विधेयक पारित हुआ था, इसके तहत सूचना आयुक्त का एक पद सृजन किया गया था। तो इसी पर इसका एक प्रमुख होता है मुख्य सूचना आयुक्त। ठीक है, तो इसके प्रमुख हैं अब अध्यक्ष जो हैं वो हैं यशवर्धन कुमार सिन्हा। पहले दो मार्च की बात करें तो वो विमल जुल्का। ठीक है, तो ये आपका इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। लेकिन अगर करंट की बात करें तो यशवर्धन कुमार सिन्हा होंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है? निम्न में से किसे, कौन सेबी के वर्तमान अध्यक्ष हैं? सेबी भी पता होना चाहिए, securities and exchange board of India, securities and exchange, इसकी फुल फॉर्म होगी ये बोर्ड ऑफ इंडिया। और इसकी अगर स्थापना की बात करें तो 1992 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्य काम जो है वो सिक्योरिटीज़ की जो आवागमन है उस पर नज़र रखना है, यानी कि मार्केट के जो सिक्योरिटीज़ हैं उन पर नज़र रखना है। आपने एक स्कैम के बारे में सुना होगा 1992 हर्षद मेहता स्कैम जो है, उसी आप उस एक बार उस वेब सीरीज़ को ध्यान से देखें, आप उसके बारे में समझ जाएंगे कि सिक्योरिटीज़ का खेल क्या होता है। तो अब हम बात करते हैं सेबी की। तो सेबी के जो यहाँ पर अध्यक्ष हैं, वर्तमान अध्यक्ष, वो हैं अजय त्यागी। तो अजय त्यागी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और अगर आपसे बात करें सेबी की फुल फॉर्म तो securities and exchange board of India and establishment तो 1992।
ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? निम्नलिखित में से किसे जम्मू कश्मीर राज्य का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है? अगर देखिए बात करें कि जम्मू कश्मीर राज्य का नया राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया है तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा मनोज सिन्हा, ऑप्शन बी। अगर बात करें कि जम्मू कश्मीर राज्य का प्रथम उपराज्यपाल किसे नियुक्त किया गया था, यानी कि फर्स्ट, तो उस केस में जो आपका सही आंसर होगा वो गिरीश चंद्र मुर्मू हो जाएगा। जम्मू कश्मीर का राज्यपाल पहला किसे नियुक्त किया गया? गिरीश चंद्र मुर्मू। कब? जब 370 आर्टिकल 370 को हटाया गया था जम्मू कश्मीर से अगस्त 2019 में। उसके बाद पहला जो उपराज्यपाल वो ने गिरीश चंद्र मुर्मू, जो अब भारत के सीएजी यानी कैग हैं। अब फिलहाल जो वहाँ के जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं वो हैं मनोज सिन्हा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन हो जाएगा बी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? W W F world wild life fund द्वारा किसे भारत में ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो आपके पास ऑप्शन है चार, पीवी सिंधु, सचिन तेंदुलकर, अमिताभ बच्चन एंड विश्वनाथन आनंद। तो इसका जो सही आंसर होगा, जो ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने, वो है विश्वनाथन आनंद। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का काम क्या है? विश्व में पर्यावरण का संरक्षण करना है और उनके लिए फंडिंग प्रोवाइड कराना है। ठीक है, तो आप इसका समझ पाए होंगे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ। और इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना 1961 में हुई थी। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की जो स्थापना हुई थी 1961 में हुई थी और ये यूएनए के अंतर्गत कार्य करता है। ठीक है, तो आपका इसका सही आंसर जो होगा वो होगा विश्वनाथन आनंद, जो कि भारत के एक चेस प्लेयर हैं। तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट क्या है कि डब्ल्यू टी ओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन बोलते हैं जिसे, ने भारत का स्थायी प्रतिनिधि किसे नियुक्त किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा, पहले तो आप ऑप्शन देखें, जे एस दीपक, जावेद इकबाल, रोम, ये सो, सोमा राय वर्मन है यहाँ पर, और ब्रजेंद्र नवनीत। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका option number D, Brajendra Navneet को डब्ल्यू टी ओ ने भारत का स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया है। और बात करें डब्ल्यू टी ओ की, तो डब्ल्यू टी ओ की स्थापना जो हुई थी वो 1995 में हुई थी। इसने पहले पूर्व में एक संस्था गेट का स्थान लिया था और इसका जो मुख्यालय है वो जिनेवा, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। तो आपको ये चीज़ें यहाँ से तीन चार चीज़ें आपको याद रखनी है। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है? मैनुअल मरेरो 43 वर्षों बाद किस देश के पहले प्रधानमंत्री बने हैं? देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा क्यूबा। अब बात करें 43 वर्षों के बाद, तो देखिए 43 वर्षों पहले भी वहाँ पर प्रधानमंत्री का पद था, लेकिन 43 वर्ष पहले यानी 1976 में वहाँ पर इस पद को समाप्त कर दिया था। और उसके बाद जो अब पहले प्रधानमंत्री बने हैं वो बने हैं मैनुअल मरेरो, और किस देश के? वो हैं क्यूबा। तो आपको ये चीज़ आपको याद रखनी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है? सना मरीन किस देश की और विश्व की सबसे युवा प्रधानमंत्री हैं? देखिए उस देश की तो सबसे युवा प्रधानमंत्री हैं ही, और वो पूरे वर्ल्ड की भी युवा प्रधानमंत्री हैं। तो इसका ऑप्शन है आपके पास Netherland, Ireland, Finland and England.
तो ये सारी की सारी यूरो, यूरोपियन कंट्रीज़ हैं और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका फिनलैंड। सना मरीन जो हैं वो फिनलैंड की प्रधानमंत्री हैं और वो फिनलैंड की सबसे युवा प्रधानमंत्री होने के साथ साथ भी विश्व की सबसे युवा प्रधानमंत्री हैं। तो इसका जो ऑप्शन सही होगा वो आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है? निम्नलिखित में से किसे अखिल भारतीय शतरंज संघ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? चार ऑप्शन है आपके पास, प्रफुल्ल जयशंकर, अनूप कुमार सिंह, अरविंद सक्सेना एंड अजय पटेल। तो आपका जो सही ऑप्शन होगा इन चारों में से वो होगा आपका अजय पटेल। अजय पटेल को अखिल भारतीय शतरंज संघ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1951 में। तो आपको ये भी याद रखना है। और ये कैसी बॉडी है जो एक शतरंज, जैसे बीसीसीआई है, क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है, वो क्रिकेट से संबंधित सारी गतिविधियों को कंट्रोल करता है, ऐसे ही ये चेस से रिलेटेड सारी गतिविधियों को कंट्रोल करता है। तो आपका इसका आंसर हो जाएगा इलेवन का ऑप्शन नंबर डी, अजय पटेल। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या है? किसे भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट नियुक्त किया गया है? तो आपके पास चार ऑप्शन है, भावना राठौड़, लेफ्टिनेंट शिवांगी, गुंजन सक्सेना एंड श्वेता पटेल। तो अगर बात करें नौसेना में पहली महिला पायलट की तो वो है आपकी लेफ्टिनेंट शिवांगी। लेफ्टिनेंट शिवांगी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो पहली महिला pilot, option B is correct. चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है? प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म बोलते हैं पीटीआई, के नए चेयरमैन कौन नियुक्त किए गए हैं? तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, एक तो है अवीक सरकार, विजय कुमार अरोड़ा, हरिशंकर पवार और विमल जुल्का। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा पीटीआई के जो अध्यक्ष हैं वो हैं अवीक सरकार, चेयरमैन जो हैं। और पीटीआई एक भारत की सबसे बड़ी न्यूज एजेंसी है। ये इसके कार्यालय लगभग पूरे देश में 120 से अधिक कार्यालय हैं और इसके अंतर्गत लगभग 500 से ज़्यादा न्यूज़पेपर जो हैं यहाँ पर रजिस्टर्ड हैं। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है, अवीक सरकार। बात करें क्वेश्चन नंबर 14 की, तो क्वेश्चन नंबर 14 क्या है? किसे अगस्त 2020 में UPSC का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है आपका, आप चार ऑप्शन देखें पहले, विनय मित्तल, अरविंद सक्सेना, प्रदीप कुमार जोशी एंड प्रहलाद चतुर्वेदी। तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा प्रहलाद कुमार जोशी, प्रदीप कुमार जोशी, ठीक है। अब बात करें UPSC की, तो UPSC एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जिसका जम, जो जिक्र है वो कॉन्स्टिट्यूशन में मिलता है, ठीक है। और इसे किस आर्टिकल के अंतर्गत मिलता है जिसका जिक्र, वो है आर्टिकल 315। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि UPSC का जो जिक्र है वो कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ पर है, आर्टिकल 315 में। और जो फिलहाल करंट में जो इसके UPSC के चेयरमैन हैं वो हैं प्रदीप कुमार जोशी। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। चल चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 15 क्या है? किस भारतीय मूल के व्यक्ति ने अमेरिका में हुए चुनाव में उपराष्ट्रीय उपराष्ट्रपति का चुनाव जीत लिया है, यानी कि वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव जीत लिया है? तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, Joe Biden, Kamala Harris, Sanna Marin and Priyanka Radhakrishnan.
तो अगर यहाँ से हम बात करें, जो बाइडन जो हैं वो यूएसए के नए प्रेसिडेंट बने हैं और वाइस प्रेसिडेंट की बात करें तो भारतीय मूल की कमला हैरिस हैं। और सना मारिन मैं आपको पीछे बता चुका हूँ, फिनलैंड की सबसे युवा प्रधानमंत्री। और प्रियंका राधाकृष्णन जो हैं, यहाँ से एक क्वेश्चन और आपका कवर होगा, न्यूजीलैंड में मंत्रिमंडल में, न्यूजीलैंड के मंत्रिमंडल में शामिल होने वाली पहली भारतीय मूल की महिला हैं, यानी कि इन्हें एक मिनिस्टर का पद दिया गया है प्रियंका राधाकृष्णन को। तो आपको ये चीज़ भी यहाँ से याद रखनी है। ऑप्शन इसका जो सही होगा वो बी सही हो जाएगा, कमला हैरिस उपराष्ट्रपति पद को जो इन्होंने जीता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 16 क्या है? पृथ्वीराज सिंह रूपन 2020 में किस देश के नए राष्ट्रपति नियुक्त किए चुने गए हैं या फिर बने हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा आपका, देखिए पहले तो ऑप्शन देखते हैं, Brazil, Sri Lanka, Mauritius and Nepal. तो इसका जो सही आंसर होगा आपका वो होगा मॉरिशस। मॉरिशस के यहाँ पर पड़ता है, ये हिंद महासागर में पड़ता है और ये किसका पार्ट है? अफ्रीका का पार्ट है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, मॉरिशस। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 17 क्या पूछता है कि निम्नलिखित में से किसे सीबीएसई का नया चेयरमैन यानी अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, प्रकाश मित्तल, श्री राम राय, मनोज आहूजा एंड सत्येंद्र नाथ पटेल। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा मनोज आहूजा। ठीक है, अब इसकी अगर फुल फॉर्म की बात करें सीबीएसई की, central board of secondary education, ठीक है, तो आप इसका फुल फॉर्म भी बता सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा मनोज आहूजा। क्वेश्चन नंबर 18, भगवान, देखिए यहाँ पे ये लिखा हुआ भगवान, भगवान नहीं, भगवान लाल साहनी किस राष्ट्रीय आयोग के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं? तो इसका जो सही ऑप्शन आप देखें पहले तो ए, मतलब चार ऑप्शन है इसके, ए है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, राष्ट्रीय अनुसूचित आयोग, राष्ट्रीय महिला आयोग और राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग। तो इसका सही आंसर होगा आपका राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? वो है, इनका नाम है भगवान लाल साहनी। तो इसे आपको याद रखना है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 19 क्या है कि निम्नलिखित में से किसे नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, जिसे हम एनएसडी भी बोलते हैं, का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, अनुपम खेर, नसीरुद्दीन शाह, अक्षय कुमार एंड परेश रावल। एनएसडी जो है एक दिल्ली में संस्थान है जो कि एक्टिंग स्कूल है और विश्व का, भारत का सबसे बड़ा एक्टिंग स्कूल है और इसके जो अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं वो नियुक्त किए गए हैं परेश रावल। आप सभी जानते होंगे परेश रावल एक भारतीय अभिनेता हैं और जो इन्हें को नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। चलते हैं अब क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 20 क्या कहता है कि वर्तमान में कौन भारत के मुख्य सतर्कता आयुक्त हैं? सीवीसी, तो इसका जो सही आंसर होगा, पहले तो आप ऑप्शन देखें, अमित पांडे, विमल जुल्का, सुनील जोशी एंड संजय कोठारी। तो जो मुख्य सतर्कता आयोग आयुक्त हैं भारत के, वो हैं संजय कोठारी। देखिए सीवीसी का काम क्या होता है, देखिए किसी भी मतलब हमारे देश में भ्रष्टाचार और किसी भी कार्यालय में जो अनियमितताएं हो रही हैं उनकी जांच करना और उनके खिलाफ कार्रवाई करना मुख्य सतर्कता आयोग का काम होता है। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा, मुख्य सतर्कता आयुक्त कौन नियुक्त किए गए हैं, तो वो हैं संजय कोठारी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 21 क्या है, निम्नलिखित में से किसे प्रधानमंत्री के निजी सचिव के तौर पर नियुक्त किया गया है? पर्सनल सेक्रेटरी कौन है? ऑप्शन है आपके पास प्रमोद मिश्र, मनोज सिन्हा, हार्दिक सतीश चंद्र शाह एंड केदारनाथ कपूर। तो प्रधानमंत्री के जो निजी सचिव नियुक्त किए गए हैं वो हैं हार्दिक सतीश चंद्र शाह। तो आपको ये याद रखना है, ये अभी नई में नई नियुक्ति हुई है हाल ही में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 क्या है, विश्व के सबसे बड़े अर्धसैनिक बल सीआरपीएफ का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? पैरामिलिट्री फोर्स सीआरपीएफ का जो महानिदेशक नियुक्त किया गया है किसे? ऑप्शन है आपके पास सुनील जोशी, विजय कुमार अरोड़ा एंड एपी माहेश्वरी, अजय श्रीवास्तव। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा एपी माहेश्वरी, अजय प्रकाश माहेश्वरी नाम है इनका, और सही ऑप्शन ये हो जाएगा सीआरपीएफ के नए महानिदेशक का एपी माहेश्वरी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 23, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इसके ऑप्शन है आपके पास Darren Tagg, Pedro Sanchez, Peter Zeref and Amania Roll. तो इसके सही आंसर होगा आपका डेरेन टैग। देखिए विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का काम क्या है, यह पूरे विश्व में ये नवाचारों को बढ़ाने का प्रयास करता है। ठीक है, नवाचार को प्रोत्साहन करता है। तो आप सभी जानते होंगे विश्व बौद्धिक संगठन, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के महानिदेशक कौन हैं? डेरेन टैग। ठीक है, ऑप्शन ए आपको याद रखना है। Question number twenty five, twenty four, Mikhail Mishustin किस देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं? तो आपके पास ऑप्शन है इटली, स्विट्जरलैंड, रूस एंड जर्मनी। तो इसका सही आंसर हुआ आपका रूस। यहाँ के राष्ट्रपति की बात करें तो वो हैं व्लादिमीर पुतिन और जो यहाँ के प्रधानमंत्री हैं वो हैं मिखाइल मिशुस्तीन, मिशुस्तीन। ठीक है, तो ये यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। ऑप्शन जो आपका सी सही हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ। 25 क्या है, राष्ट्रीय विज्ञान फाउंडेशन का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन है आपके पास चार, doctor Sethuraman Raman Panchanathan, K K Venugopal, M Netra, Brajendra Navneet. तो इसका सही आंसर जो होगा राष्ट्रीय विज्ञान आयोग के वो हैं डॉक्टर सेतु रामन पंचनाथन, जो हैं राष्ट्रीय विज्ञान आयोग के प्रमुख नियुक्त किए गए हैं। और राष्ट्रीय विज्ञान आयोग का काम क्या है, भारत में वैज्ञानिक गतिविधियों को बढ़ावा देना। तो ये मेन कार्य इसका है और इसके जो अध्यक्ष हैं doctor Sethu Raman Panchanathan, option A इसका सही हो जाएगा।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26 है, अनूप कुमार सिंह किस अर्धसैनिक बल के महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं? आपके पास चार ऑप्शन हैं, BSF, NSG, CRPF and ITBP। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा NSG, national security guard, paramilitary force है और इसके जो अर्धसैनिक बल के इसके महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं वो हैं अनूप कुमार सिंह। जब आपने ब्लैक कमांडो का नाम सुना होगा वो यही है, एनएसजी के सदस्य होते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की। 27 क्या है? किसे steel authority of India limited की डायरेक्टर नियुक्त किया गया है, जो कि इस पद पर पहली महिला है। यानी सेल जो एक कंपनी है इसकी जो पहली महिला डायरेक्टर हैं वो कौन है? आपके पास चार ऑप्शन हैं, सोमा मंडल, शिक्षा जैन, सुधा शर्मा एंड मिताली राज। तो इसका सही आंसर होगा आपका सोमा मंडल। देखिए जो सेल है steel authority of India limited, ये भारत की एक नवरत्न कंपनी है। भारत में दो प्रकार की कंपनियां हैं। पहले देखिए सबसे ज़्यादा तो जो है महारत्न, महारत्न लगभग आठ से नौ कंपनियां हैं। अभी एक्चुअली इसके डाटा मुझे पता नहीं है, लेकिन ये कंपनियां जो होती हैं टर्नओवर और कुछ पैरामीटर्स होते हैं, इनके आधार पर इन्हें महारत्न और नवरत्न की संज्ञा दी जाती है। तो जो नवरत्न कंपनियां हैं उससे नीचे, महारत्न से नीचे बात करें तो वो आती है नवरत्न। नवरत्न कंपनियों में आपकी steel authority of India limited आती है, जिसे हम सेल भी बोलते हैं। ये भारतीय उपक्रम का एक बिजनेस है, यानी ये भारतीय कंपनी है, भारत सरकार की। ठीक है, तो इसका जो ऑप्शन सही होगा आपका सोमा मंडल सही हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ। हाल ही में चुनाव आयोग ने किस अभिनेता को पंजाब का स्टेट आइकन नियुक्त किया है? इन्हें अभी हाल ही में नवंबर में नियुक्त किया गया था किसी स्टेट का स्टेट आइकन, तो वो कौन है? अक्षय कुमार, राजकुमार राव, सोनू सूद, सलमान खान। और पंजाब का स्टेट आइकन कौन है? सोनू सूद। आप सभी जानते होंगे, इन्होंने अभी लॉकडाउन में प्रवासी मजदूरों की काफ़ी मदद की थी, इसी वजह से चुनाव आयोग ने इन्हें भी पंजाब में इन्हें पंजाब में स्टेट आइकन नियुक्त किया है। सोनू सूद इसका सही आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ। तो 29 है, हाल ही में श्रम व रोजगार मंत्रालय में नए सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन आपके पास चार, P D Vaghela, Apoorv Chandra, Navtej Bal and Anil Jain. तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा आपका अपूर्व चंद्रा। अपूर्व चंद्रा जो है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के नए सचिव नियुक्त किए गए हैं, तो ये आपको याद रखना है। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या है? हाल ही में एसबीआई ने अपना नया सीएफओ नियुक्त किया है, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर। ये अभी हाल ही में अक्टूबर में नियुक्त किए गए थे और चार ऑप्शन आपके पास हैं, Charan Singh Atra, Charanjit Singh Atra, B S Dhanoa, Apoorv Chandra and P D Vaghela.
तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए चरणजीत सिंह अत्रा। अगर बात करें सीएफओ यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर की, तो वो हैं आपके चरणजीत सिंह अत्रा और किसके, एसबीआई के। तो आपको ये याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 31 की बात करें तो अभी हाल ही में देखिए, अभी तो हमने सीएफओ की बात की थी, अब बात आती है एसबीआई के चेयरमैन की। तो एसबीआई के चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है जल्दी में? चार ऑप्शन आपके पास, चरणजीत सिंह अत्रा, नवतेज बल, दिनेश कुमार खरा एंड अनिल जैन। तो यहाँ पर हम बात करें इसकी पहले ऑप्शन की तो सीएफओ हो गए, लेकिन दूसरे जो हैं यहाँ पर C B S B I के चेयरमैन वो होंगे आपके दिनेश कुमार खरा। ठीक है, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। चलते हैं question number thirty two. Question number thirty two क्या है? वर्ल्ड बैंक के कार्यकारी निदेशक यानी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, चरणजीत सिंह अत्रा, समीर खरे, पीडी वाघेला एंड राजेश खुल्लर। तो इसके जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी राजेश खुल्लर। राजेश खुल्लर को वर्ल्ड बैंक का कार्यकारी निदेशक यानी कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। तो ये आई एक आईएएस अधिकारी हैं, ये आपको याद रखना है। Option D is correct answer. Next question is All India Tennis Association के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, समीर खरे, पीडी वघेला एंड राजेश खुल्लर, अनिल जैन। तो बात करें यहाँ पर ए I T A की, तो इसके जो अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं वो हैं अनिल जैन। ये बीजेपी के एक मेंबर हैं और ये इससे पहले राज्य राज्यसभा सांसद भी थे। तो आपका इसका सही आंसर जो होगा वो होगा Anil Jain is the All India Tennis Association president. ठीक है, तो option D is correct. Question number thirty four, question number thirty four क्या है? हाल ही में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आपके पास चार ऑप्शन है, M K Kanungo, B M K Jain, B P Kanungo, M Rajeshwar Rao and M D Patra. तो अभी हाल ही में जो नियुक्त किया गया है उनका सही जो नाम है अभी जल्दी में एम राजेश्वर राव। बात करें आरबीआई की तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये भारत का एक सेंट्रल बैंक है और इसमें एक जो है आपका गवर्नर होता है और जो चार हैं आपके इस टाइम इसमें डिप्यूटी गवर्नर हैं। चार डिप्यूटी गवर्नर में मैंने आपको एक बता दिया एम राजेश्वर राव और बाकी के तीन ये आपके ऑप्शन जो हैं यही आपके तीनों इसके साथ डिप्टी गवर्नर हैं। चारों डिप्यूटी गवर्नर आपको यहाँ दिख गए होंगे, M K Jain, B P Kanungo, M Rajeshwar Rao and M D Patra. तो ये हो गए डिप्टी गवर्नर गवर्नर और एक जो गवर्नर हैं वो है शक्तिकांत दास। तो आपको ये चार चीज़ें भी याद रखनी हैं, कुछ भी पूछ सकता है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 35, 35 क्या है? हाल ही में इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के MD, managing director and CEO chief executive officer के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, M A Ganapati, Dinesh Kumar Khara, Vijay Venkat Ramu and P D Vaghela. तो आपका जो सही आंसर होगा इसका एम डी एंड सी के सी ओ का वो है जे वेंकट रामू।
जे वेंकटरामन को इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। ये एक पेमेंट बैंक है, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की तरफ। 36 क्या पूछता है कि हाल ही में F T I I governing council के चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो फुल फॉर्म है ये है film and television institute of India. तो इसके जो सही चार ऑप्शन है वो है शेखर कपूर, परेश रावल, प्रसून जोशी एंड अनुपम खेर। बात करें गवर्निंग काउंसिल के अध्यक्ष की तो वो भी शेखर कपूर हैं, और एफटीआई के चेयरमैन, एफटीआईआई के चेयरमैन भी कौन है तो वो भी शेखर कपूर ही हैं। तो इसका सही आंसर जो होगा शेखर कपूर सही हो जाएगा, option is correct. Question number 37 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 37 क्या है? हाल ही में राज्यसभा का उपसभापति किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन हैं आपके हरिवंश नारायण सिंह, राजेश कुमार, वेंकैया नायडू एंड मुलायम सिंह। तो राज्यसभा का जो उपसभापति नियुक्त किया गया है उनका सही आंसर होगा आपका हरिवंश नारायण सिंह। और बात करें सभापति की तो सभापति आपके आप सभी जानते होंगे भारत के उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू राज्यसभा के सभापति होंगे, और उपसभापति कौन है? हरिवंश नारायण सिंह। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 38 की तरफ। 38 क्या है? जापान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? देखिए अभी हाल ही में जो जापान के पूर्व प्रधानमंत्री थे शिंजो अबे, शिंजो अबे के इस्तीफा देने के बाद अभी हाल ही में जापान के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं, वो हैं योशिदे सुगा। तो आपका सही आंसर जो होगा ऑप्शन सी योशिदे सुगा सही हो जाएगा। और जो पूर्व पूछे तो वो है शिंजो अबे, जिन्होंने अभी हाल ही में रेजिग्नेशन दिया है अपने पद से। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 39 की तरफ। 39 क्या है? हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? यानी कि हॉकी इंडिया के जो प्रेसिडेंट होंगे वो कौन होंगे? आपके पास चार ऑप्शन है, गौरव कुमार, ज्ञानेंद्र निगोम्बम और दीपक सिंह एंड आरव सिंह। तो देखिए इसका सही ऑप्शन जो होगा वो होगा ऑप्शन बी ज्ञानेंद्र निगोम्बम। और ये नॉर्थ ईस्ट स्टेट से आने वाले पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें हॉकी इंडिया का प्रेसिडेंट चुना गया है। ये नॉर्थ ईस्ट स्टेट से बिलोंग करते हैं। ठीक है, ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 40 क्या है? भारतीय क्रिकेट टीम का नया चीफ सेलेक्टर किसे नियुक्त किया गया है? तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, वीरेंद्र सहवाग, सुनील जोशी, अजय केतन एंड राजेश माहेश्वरी। तो आपका जो सही आंसर होगा, जो चीफ सेलेक्टर ऑफ इंडिया है क्रिकेट टीम के, वो हैं सुनील जोशी, आपका सही आंसर होगा। तो option B is correct. Now let's move to next question, question number 41। Question number 41 क्या है? केंद्र सरकार ने किसे नया वित्त सचिव नियुक्त किया है?
ठीक है, फाइनेंस सेक्रेटरी किसे नियुक्त किया है? तो ऑप्शन है आपके पास राजीव कौल, के वी कामत, अजय राम सिंह, अजय भूषण पांडे। तो आपका जो ऑप्शन इसमें सही होगा वो होगा अजय भूषण पांडे, जो भारत सरकार के नए वित्त सचिव होंगे। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 42 क्या पूछता है कि भारत के 28वें सेना प्रमुख कौन बने हैं? 28वें सेना प्रमुख कौन है? तो आपके पास चार ऑप्शन है, general Ashok Gehlot, general Vipin Mahesh, general Manoj Mukund Naravane and general Ahmed Patel. तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। थल सेना प्रमुख कौन है फिलहाल? जनरल मनोज मुकुंद नरवणे, और इससे पहले जो थे वो जनरल विपिन रावत थे, जो कि अब फिलहाल में सीडीएस प्रमुख हैं। तो उसके बाद जो बने हैं वो हैं general Manoj Mukund Naravane. Question number 43, Bharat के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन हैं? तो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की बात करें तो इसमें ऑप्शन है आपके पास किशन सिंह, अजय भट्ट, सुनील अरोड़ा एंड पीयूष गोयल। पीयूष गोयल तो रेल मंत्री हैं और सुनील अरोड़ा जो हैं आपके ये तेईसवें मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं। और इससे पहले जो थे वो थे ओ पी रावत, यानी कि ओम प्रकाश रावत, जो कि बाईसवें थे और 2018 में जो कार्यभार संभाला था वो थे सुनील अरोड़ा। अब फिलहाल भारत के वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं। Sunil Arora is the right answer, option C. Question number 44 की तरफ चलें तो केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख, अभी हाल ही में आप सभी जानते हैं जम्मू कश्मीर जो स्टेट था पहले उससे दो यूटीज़ बनाई गई हैं, लद्दाख एंड जम्मू कश्मीर। तो पहले जम्मू कश्मीर वाला क्वेश्चन पहले आ चुका है, अब है कि केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के पहले उपराज्यपाल लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन थे? तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, आर के माथुर, गिरीश चंद्र मुर्मू, राजेश भूषण एंड दिनेश्वर शर्मा। तो उसका जो सही आंसर होगा लद्दाख के जो पहले थे वो थे आर के माथुर, इसका सही आंसर हो जाएगा आर के माथुर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की तरफ। 45 क्या है? केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल कौन थे? देखिए अब की जो बात करें तो फिलहाल तो है मनोज सिन्हा, मैं आपको पीछे इस क्वेश्चन को करा चुका हूं, लेकिन अगर बात करें कि पहले कौन थे तो वो हैं गिरीश चंद्र मुर्मू, जो कि अब फिलहाल में सी ए जी हैं, कैग हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 46, भारतीय वायुसेना का नया प्रमुख कौन बना है? देखिए अभी मैं हमने थल सेना प्रमुख की बात की थी, अब हम बात करेंगे वायुसेना प्रमुख की। तो वायुसेना प्रमुख जो हैं आपके पास चार ऑप्शन है, रमेश लांबा, नरेश भदौरिया, करमजीत सिंह एंड राकेश भदौरिया। तो इसका सही आंसर जो होगा आपका वो होगा राकेश भदौरिया, ऑप्शन डी सही आंसर है आपका। वायुसेना के प्रमुख कौन है? राकेश भदौरिया। लेकिन अगर बात करें कि नेवी के नेवी चीफ कौन है? तो वो हैं आपके admiral Karamjit Singh. Karamjit Singh navy chief होंगे। और थल सेना प्रमुख मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 47 की तरफ। 47 क्या है? भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, रंजन गोगोई, दीपक मिश्रा, शरद अरविंद बोबड़े एंड शक्तिकांत दास। देखिए बात करें फिलहाल सैंतालीसवें की, तो भारत के जो सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश यानी सी जे आई हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, वो हैं शरद अरविंद बोबड़े। इन्होंने 2019 में कार्यभार संभाला था। उससे पहले जो थे वो थे रंजन गोगोई, इन्हें अब राज्यसभा में मनोनीत कर दिया गया है भारत के राष्ट्रपति द्वारा। और इनसे पहले ये तो फोर्टी सिक्स्थ हो गए, और अगर 45 की बात करें तो वो हैं दीपक मिश्रा। और शक्तिकांत दास जो हैं, शक्तिकांत दास फिलहाल आरबीआई के गवर्नर हैं। ठीक है, तो यहाँ से चार क्वेश्चन आपके कवर होते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 48 क्या है? निम्नलिखित में से BCCI board of cricket control of India के सचिव कौन है? आपके पास चार ऑप्शन हैं, अमित शाह, जय शाह, सौरव गांगुली एंड सचिन तेंदुलकर। तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर होगा, सचिव की बात करें तो वो होंगे जय शाह, जो कि अमित शाह के बेटे हैं। और बात करें बीसीसीआई के अध्यक्ष, तो बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली, और सचिव की बात करें तो जय शाह होंगे। ठीक है, आपको ये चीज़ कंफ्यूज नहीं करनी है कि जय उसमें सेक्रेटरी में एंड प्रेसिडेंट में आप अंतर करें। जो आपका यहाँ पर मेन है वो है जय शाह आपके सचिव होंगे और सौरव गांगुली जो हैं बीसीसीआई के प्रेसिडेंट हैं। ठीक है, चलिए अब चलते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन क्या पूछता है? निम्नलिखित में से नई शिक्षा नीति, न्यू एजुकेशन पॉलिसी जिसे हम शॉर्ट में एनईपी बोलते हैं, के अध्यक्ष कौन हैं? तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, यशपाल सिंह, के कस्तूरी रंगन, अश्विन भाटिया एंड आपके भगवान लाल साहनी। तो इसका जो सही आंसर होगा, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो लागू की गई है फ़िलहाल अभी, तो उसे जो बनाया था, उसके जो चेयरमैन थे वो के कस्तूरी रंगन थे। ये पहले पूर्व इसरो प्रमुख हैं, इसरो में इन्होंने काम किया है और ये अब फिलहाल नई शिक्षा नीति के चेयरमैन थे जिन्होंने इसका ड्राफ्ट भी बनाया था और अब ये नई शिक्षा नीति लागू भी कर दी गई है। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 50 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 50 क्या है? सेबी के कार्यकारी निदेशक कौन है? अभी हमने बात की थी अध्यक्ष की, वो क्वेश्चन पीछे चला चुका है, अजय त्यागी हमने बात किया था। अब बात आई है कार्यकारी निदेशक यानी कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। चार ऑप्शन है आपके, Pradeep Kumar Joshi, Girish Chandra Chaturvedi, JP Garg and Pinaki Chandra Ghosh. तो इसका जो सही आंसर होगा आपका वो होगा जेपी गर्ग। जेपी गर्ग कौन है? जेपी गर्ग हैं आपके सेबी के कार्यकारी निदेशक। ठीक है, तो आपका ये आंसर सही होगा।
ये था आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमने नाम इसका लिखा हुआ है यहाँ पर दिख रहा होगा आपको। अगर आप चाहें तो हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर ये दो आईडी मैंने आपको दी हुई हैं। फेसबुक पर भी फॉलो करना चाहते हैं तो मुझे यहाँ इस नाम से सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। और एग्ज़ाम मंथन हमारा जो चैनल है फेसबुक पर भी जो हमारा पेज है वो इस नाम से है, आप यहाँ जाकर भी फॉलो कर सकते हैं फॉर लेटेस्ट अपडेट। ठीक है, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो यहाँ, और फेसबुक पर फॉलो करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कर सकते हैं। और उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट में भी अगर आपको कोई दिक्कत है, अगर आपको किसी क्वेश्चन वगैरह से दिक्कत है तो कमेंट में ज़रूर बताएं, सजेशन हम आपका ज़रूर देखेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.